नमस्कार, मैं महेश कोहली BOLLYWOOD sangeet ke safar se। दोस्तों, ये बात है सन सेवेंटीज के मध्य की। एक फिल्म के गानों पर काम चल रहा था जिसके संगीतकार ने रफ़ी साहब को चुना था कि सारे गाने रफ़ी साहब गाएंगे, मगर उसमें जो हीरो थे वो नहीं चाहते रफ़ी साहब गाएं। हीरो का मानना था कि उनके लिए आवाज़ जो देंगे वो kishore kumar साहब देंगे, क्योंकि उस समय उस हीरो का नया नया करियर था, इंडस्ट्रीज में अच्छी चलती थी हीरो की। मगर संगीतकार ने यहां तक कह दिया कि अगर रफ़ी साहब नहीं गाएंगे तो वो इस फिल्म को छोड़ देंगे। और जब वो गाने रिकॉर्ड हुए, रफ़ी साहब को मानना पड़ा उस हीरो को कि नहीं, रफ़ी साहब ही गाएंगे। और जब उस फिल्म के लिए गाने रफ़ी साहब ने रिकॉर्ड करे और फिर फिल्म जब बाजार में उतरी तो वाकई इन गानों ने जो धूम मचाई, आज भी ये गाने अमर है। और हीरो का जो वहम था कि उन पे नहीं, किशोर दा की आवाज़ ही सूट करेगी, क्योंकि वो अभी-अभी उनका करियर शुरू हुआ है, करियर के शुरुआती दौर में, तो उन्हें लगा कि शायद kishore kumar उनके लिए परफेक्ट रहेंगे। मगर संगीतकार नहीं चाहते थे। उन्होंने दावा किया था कि रफ़ी साहब ही गाएंगे और रफ़ी साहब जब इन गानों को गाएंगे तब ये गाने सुपर डुपर हिट रहेंगे, और ऐसा हुआ भी। जी हाँ दोस्तों, वो फिल्म थी लैला मजनू, 1979 में रिलीज हुई थी और संगीतकार थे मदन मोहन, जिनकी डेथ इस फिल्म के गाने रिकॉर्ड करने के दौरान ही हुई थी 1975 में। और वो हीरो थे ऋषि कपूर साहब, जिनका करियर उस समय शुरू हुआ था, जो चाहते थे कि kishore kumar इसके गाने गाए लैला मजनू के, मगर मदन मोहन साहब अड़ गए कि नहीं, जो इस गानों की आत्मा है, जो इस गानों की आत्मा में जान डाल सकते हैं, वो एक ही सिंगर है, रफ़ी साहब। और ऐसा हुआ भी। आप लैला मजनू के जितने गाने आप सुनेंगे, सारे के सारे गानों में रफ़ी साहब ने कमाल किया हुआ है। मैं तेरे दर पे आया हूं, ये इस रेशमी पाजेब की झनकार के सदके, लिख कर तेरा नाम जमी पर, सारे के सारे बर्बाद मोहब्बत की दुआ साथ लिए जा। आप कल्पना कर सकते हैं कि अगर रफ़ी साहब की जगह कोई और सिंगर गाता, बताइएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा, तो कैसा रिजल्ट रहता। तो ये भी किस्से हुए हैं दोस्त। तो आज का किस्सा यहीं तक। महेश कोहली को दीजिएगा इजाजत। Good bye, good luck and take care.